गुद मॉर्निंग एब्रिवेशन तुड़ेशन का मतलब होता है इंदी में संख्षेप पाक्षर तो संख्षेप अक्षर यहने किसी भी लंबी लाइन का नाम संख्षेप में कैसी ले जाता है इसी कोई एब्रिवेशन बोलते हैं कुछ इसमस्खत है लिगल एब्रिवेशन रिंड संख्षेप आप सभी लोहने AIR शब्द सुनाओगा AIR जिसको उन कहते हैं। ईनिया रिपोर्टर जितने भी सुप्रीम कोर्ट रोफ है कि जजमेंट्स होते हैं वो जर्नल में नोट होते हैं अब उस जर्णल का नाम होता है अल इंडिया रिपोर्टर टो यहां पर article art dot लिखा हुआ है मतलब वो समीधान की किसी अनुच्छेत की बात कर रहा है यहां किसी international protocol treaty में article की बात हो रही तो article का मतलब होता है इंदी में अनुच्छेत इसको धारा normally हम सामानने कानुवों में इसको धारा के रूप में इसके माल कर दें बी ओबलिक ओ यदि आजाए यदि किसी भी legal drafting में या किसी pleading में बी ओबलिक ओ आए तो उसका मतलब होता है बी हाफ हाफ यहां पर सी यह चार्ड़ेट अकाउंटर नहीं है यदि law की फिल्ड में सी यह लिखा हुआ है तो मतलब हो सिविल अपील की बात हो रही केस का जो short form है वो civil appeal है CA मिल civil appeal दिवानी appeal CRA यह दिया जाए तो criminal appeal है CR stands for criminal and A stands for appeal तो आपराधिक appeal के लिए CRA यूज होता है यह दोनों प्रक्रण है जो high court में जब केस का नाम लगाया जाता है तो अगर वो CA है मतलब civil प्रक्रतिक की appeal है CRA है मतलब criminal appeal है CRR criminal revision CRR यहां पर CR जो है यह क्रिमिनल के लिए stand हो रहा है और R revision के लिए stand हो रहा है तो इसको criminal revision का जाता है कुछ cases होते हैं जिसमें appeal नहीं होती है तो जिन caseों में appeal नहीं होती है वहां पर revision होती है और रिवीजन को पुन अडिक्शन या चिखा कहते हैं तो पुन अडिक्शन इने CRR स्टॉर्ड फॉर्म में इसको CRR कहते हैं MCRC और एक बार MCRC, MNRC, CRRC MCRC इने Miscellaneous इने Vivid Criminal Case तो यह होता है Miscellaneous Miscellaneous Criminal Case इसका मतलब होता है Vivid फोसदारी मामला तो कुछ ऐसे मामले जो न अपील में आते हैं जो न रिवीजन में आते हैं उनके लिए Criminal Miscellaneous इने MCRC पेटिशन दाखिल होती है FA ऐसे कहीं जगों पर आपने case के नाम के आगे FA और ऐसे लिखा है FA मतलब फर्स्ट अपील ऐसे अगर आजा तो सेकंड अपील के बात हो रही है प्रत्वम पील जेदी अपील तो फिस्ट अपील एंड सेकंड अपील एंड ऐसे तो जो वेक्ति law की डिगरी करता उसको LLP का जाता है और इसको इसका जो अब्रिवेशन है Lex Legum Baccalaureus करें और इसी प्रकार LLM जो होता है जिसको Master of Laws का जो वर्ड है वो Lex Legum यह उपर Lex Legum से में Magister तो M stands for Magister तो LLM का full form होता है Lex Legum Magister Master of Laws AP AP और APP कहीं बार यह शब्द लीगल फिल्ड में सुनने को मिलता है पीप एड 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 पर लोग अभियोजिक जिसको लोग अभियोजिक केते हैं पीप मतलब लोग अभियोजिक अतिरिक लोग अभियोजिक तो पीप मिन्स पॉब्लिक प्रोसेकूटर ए एड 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 इस्टर ज़र एड ने जिला जच कहीं कुछ और अप्लिवेशन से डब्यूप कहीं वह आ ने सुनाएं डब्योग बंड़्योचिल लोग तो व्याटियोचिए मतलब होता है डब्योज्व स्थेंग प्र पुर्ट प्रिशनृठ यहां पर अपील के लिए स्टेंड हो रहा है रिट अपील तो जब आपके पिटीशन खारीज होने पर उस आर्डर को आप चैलेंज कर सकते हैं उसे रिट अपील का जाता है इसके बाद MP अनेक इसे मामले हैं जो रिट में नहीं आते हैं इसे बाद जो होते हैं MP के स्क्राइब प्रकरण हैं यहां अगर प्रयोक्त हो रहा है तो राज्य सरकार का प्रदी मिजित को चुछ वह रते हैं वहादी वक्ता होते हैं wil इसके बाद CJ क्ये यहां पर लोड़तों में cj कह इस्तेमाल उजाने व्यवार नयका इदी recursos तो में दिए सब डिविजनल मजिस्टेट जिसे हम उपखंड मजिस्टेट भी हिंदी